कुंभ राशि के तमाम दर्शकों का आज हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आप सबको। हर हर महादेव। मित्रों, आज हमारी जो चर्चा रहने वाली है वो rashifal, आप सब समझते हैं कि क्रमशः हम प्रत्येक राशि पर चर्चा कर रहे हैं। मेष राशि से मीन राशि पर्यंत हमारी चर्चा जारी है और आज आपकी राशि का नंबर यानी कुंभ। कुंभ राशि जहां साढ़े साती के मध्य दौर से गुजर रही है, किस प्रकार की संभावनाएं सितंबर के महीने में रहेंगी, किस प्रकार की अपेक्षाएं की जा सकती है सितंबर से, क्या सावधानियां हमें रखनी है और कैसे बेहतर बनाया जाए, उसके लिए हम कुछ उपाय भी अंत में समझेंगे। अगर आगे बढ़ें, इससे पहले नए दर्शक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आगे बढ़ें और बेल आइकन को भी आप साथ में दबा लीजिए ताकि आने वाली अपडेट्स जो हैं वो आपको मिलती रहेंगी। सबसे पहले आपकी राशि कुंडली पर अगर हम दृष्टि डालें तो आपके लगन लॉर्ड स्वयं आपके लगन भाव में बैठे हैं, जो आपको सस महापुरुष योग का एक लाभ देने वाले हैं। शुक्र भी माह के अंत तक आपके मध्य माह तक आपके जो है नीच भाव से निकल के आपके भाग्य स्थान यानी त्रिकोण में चले जाएंगे। ग्रह स्थितियों पर एक बार नजर डाल लेते हैं तो सोलह को सूर्य का परिवर्तन होगा, जो कुंभ राशि आपके सिंह राशि से कन्या की ओर प्रस्थान करेंगे, जबकि शुक्र अट्ठारह को कन्या से तुला की ओर बढ़ेंगे, मंगल यथावत रहेंगे और बुध अपनी कन्या राशि में चले जाएंगे। आपकी राशि पर क्या प्रभाव रहेगा? सावधान, आपकी कुंडली नहीं आपकी राशि की बात कर रहे हैं। आपकी कुंडली इसके साथ में आप बिठाकर देख सकते हैं कि दोनों का कहां तक समन्वय हो रहा है और कैसी संभावनाएं देखी जा सकती हैं। एक कुंडली व्यक्ति विशेष की हो सकती है, वो उनकी अपनी कुंडली है, लेकिन जबकि दूसरी तरफ राशि एक व्यक्ति की नहीं, हजारों लोगों की मिलकर एक राशियां हैं। हो सकता है कि कोई बड़े पद पर बैठा हुआ व्यक्ति भी कुंभ लगन कुंभ राशि का हो, हो सकता है उसी के द्वार में उसकी सर्विस, उसके साथ में सेवा देने वाला एक सहचर उसका, उसके भी कुंभ राशि हो। फिर दोनों को यथावत परिणाम किस रूप में मिलेंगे, थोड़ा इसको भी समझना होगा। कई बार जिस व्यक्ति के लिए एक रुपये की अहमियत एक रुपया है, तो किसी व्यक्ति के लिए एक हजार रुपये की अहमियत भी एक रुपये के बराबर होती है। आप समझ रहे हैं, उसका दायरा उतना है तो उसको उस हिसाब से प्राप्त होगा, जबकि उसका दायरा उतना है तो उसको उस हिसाब से प्राप्त होगा। आप समझ रहे हैं मैं, मैं यहाँ पर किस प्रकार से आपको क्या कहना चाह रहा हूँ। तो कुल मिलाकर के हम यहाँ पर देखते हैं तो कुंभ राशि के जातकों के लिए लगन में शनि आ जाएंगे, जबकि द्वितीय भाव पर राहु की स्थिति बनी हुई है और चौथे भाव पर देवगुरु बृहस्पति बने हुए, जिनकी कर्म भाव पर दृष्टि है। कहीं ना कहीं जो सरकारी फील्ड से जुड़े हुए, राजनीतिक फील्ड से जुड़े हुए, उन लोगों को एक अच्छा लाभ यहाँ पर मिलने वाला है। वैवाहिक सुख समृद्धियों की बात करें तो सप्तम में यहाँ पर फिलहाल आपके बुध यहाँ पर बैठे हुए हैं। बुध के साथ में आ, आपके सिंहस्थ जो है शुक्र भी यहाँ पर बैठे हुए हैं, जो कि सॉरी सूर्य बैठे हुए हैं।
अभी वर्तमान में। तो ये कहीं ना कहीं पार्टनरशिप में एक अच्छा एक रुझान यहाँ पर देखा जा सकता है। लेकिन जैसे ही ये कन्या की ओर प्रस्थान करेंगे तो आपके अष्टम भाव में आ जाएंगे। आपको अपने व्यवहार में परिवर्तन लाना होगा, अपनी वाणी पर संयम रखना होगा और कहीं ना कहीं इनलीगल जो काम करते हैं उन लोगों से थोड़ा डिस्टेंस बना के रखना होगा ताकि आपकी मान सम्मान पर किसी प्रकार की कोई आँच ना आए। क्योंकि सूर्य का अष्टम जाना ये कहीं ना कहीं आपके नेत्रों को पीड़ा पहुंचा सकता है। जो लोग वाहन टू व्हीलर से चलते हैं उनको अपने सिर की सुरक्षा खासकर रखनी होगी, क्योंकि ये हड्डी, सूर्य, नेत्र, मस्तिष्क, इस प्रकार की चीज़ों पर इनका अफेक्ट, इफेक्ट और जो अटैक होता है वो इस प्रकार की चीज़ों पर होता है। हार्ट की समस्या जिन लोगों को, उनको खासा यहाँ पर सावधान होना चाहिए, क्योंकि अष्टम में सूर्य कहीं ना कहीं हार्ट की प्रॉब्लम उत्पन्न करते हैं। अष्टम से आपके नवम भाव यानी तुला पर शुक्रदेव चले जाएंगे। आपके भाग्य भाव पर स्वग्रही शुक्र का आना कहीं ना कहीं बिजनेस, व्यापार, कैरियर, इसमें एक अच्छी तरक्की यहाँ पर देखी जा सकती है। तो ये एक आपके लिए अच्छा यहाँ पर अवसर है। बृहस्पति आपके इनकम के लॉर्ड बन के यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये भी काफ़ी अच्छी स्थिति बन देखी जा सकती है। कैरियर में यहाँ पर तरक्की, निवेश के लिए अच्छा समय आपके लिए कहा जा सकता है। शेयर, लॉटरी से से जो लोग जुड़े हुए हैं, इस प्रकार के काम जिनके हैं, उनको भी अच्छा लाभ यहाँ पर मिल रहा है। खासकर हो सकता है वाहन के योग आपके बन सकते हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो साढ़े साती के मध्य दौर से गुजर रहे कुंभ राशि के लिए ये एक अच्छी राहत भरी खबर है कि सितंबर का महीना कुछ उनके लिए नया परिवर्तन और खुशखबरियों से भरा हुआ है। विद्यार्थी वर्ग के लिए यह अच्छा समय हो सकता है, जबकि गृहिणियों के लिए भी यह समय अच्छा नजर आ रहा है। यहाँ पर हम बात करते हैं चलते चलते उपाय की। क्या ऐसा उपाय करना चाहिए जो कुंभ राशि के जातकों के लिए यह समय और भी अच्छा हो सके? शनिदेव की उपासना, क्योंकि वो कर्म के स्वामी हैं, कर्म के अधिष्ठात्र हैं, तो यहाँ पर शनिदेव की उपासना, शनि स्तोत्र या शिव स्तोत्र आप पढ़ें और भगवान देवाधिदेव महादेव की सेवा करें, उनकी पूजा के साथ अपने दिन की शुरुआत करें। यह अवसर आपके लिए अच्छा हो सकता है, आप अच्छा लाभ ले सकते हैं, इसका अच्छा लाभ लीजिए। महादेव।